नमस्कार दोस्तों, welcome to my channel. मेरा नाम है Kawal jeet और आपका मेरे यूट्यूब चैनल पर welcome है, स्वागत है। और अगर आप मेरा वीडियो पहली बार देख रहे हैं तो प्लीज़ मेरा चैनल सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा, वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और ये वीडियो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को शेयर कीजिए, जिसमें मैं आपको ये गाइड करना चाहता हूँ कि आप अगर INSURANCE एजेंट बनना चाहते हैं तो इसके लिए आप I R D A का एग्ज़ाम कैसे क्वालिफाई कर सकते हैं। इसके लिए मैं आपको आज थोड़ा सा गाइड करूंगा जो कि आपको हेल्प कर सकता है I R D A का एग्ज़ाम क्वालिफाई करने में। बहुत से ऐसे मेरे आ, मित्र हैं, फ्रेंड हैं जो एक बार में एग्ज़ाम क्वालिफाई नहीं कर पाते हैं। एग्ज़ाम्स बहुत ईजी होता है, बट अगर आप तैयारी के साथ नहीं जाते तो वो एक बार में आप क्वालिफाई नहीं कर सकते हैं, जिसकी फ़ीस आ, मेरे ख्याल से सात सौ रुपये पड़ती है, सेवन हंड्रेड मिनिमम फ़ीस पड़ती है I R D का एग्ज़ाम क्वालिफाई पेपर देने के लिए, जो एग्ज़ाम क्वालिफाई करने की फ़ीस होती है। और मैंने मेरे ऐसे बहुत सारे फ्रेंड हैं जो दो तीन बार दो तीन अटेम्प्ट में जाके क्वालिफाई करते हैं। तो इसके लिए मैं आपको पहले से तैयारी कैसे करनी है इसके बारे में मैं गाइड करूंगा, बट उससे पहले मैं एक बार फिर से आपसे रिक्वेस्ट करता हूं, मेरा यूट्यूब चैनल को आप सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा, चैनल को लाइक कर लीजिएगा और ये वीडियो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को शेयर कीजिएगा। तो मैंने कुछ आपके लिए नोट्स बनाया हुआ है ताकि मैं आपको हेल्प कर सकूँ। आ, जैसे कि आ, आपको मैं बताना चाहूँगा INSURANCE के आ, के बारे में कि आप बीमा बीमा के बारे में बताऊंगा। भारत में बीमा का इतिहास क्या है। भारत में आधुनिक बीमे की आधुनिक बीमा अठारह सौ ईस्वी में शुरू हुआ था। भारत में जो आधुनिक बीमा था अठारह सौ ईस्वी में इसकी स्टार्टिंग हुई थी। यह समुद्री कारोबार बिजनेस शुरू करने वाली विदेशी कंपनी कंपनियों की एजेंसियों के साथ हुआ था। यानी पहले सबसे पहले ये होता था कि जो समुद्र के द्वारा ही जो बिजनेसमैन होते थे अपने शिप यानी जहाज़ को लेके एक देश से दूसरे देश जाते थे और समुद्र में लुटेरे हो गए हैं, समुद्री लुटेरे हो गए, उसे लूट लेते थे, तो जिससे उनको काफ़ी नुकसान हो जाता था बिजनेसमैन को। या कभी समुद्र में बाढ़ आ गई या तूफान आ गया, इस वजह से नुकसान हो जाता था। तो इस नुकसान की भरपाई के लिए वो कुछ INSURANCE, एक ऐसा बीमा शुरू करते हैं जिससे उनका पच्चीस परसेंट जो होता है वो सेविंग रहता है, जिसमें उनका कुछ जो है सेविंग करके वो रखते हैं ताकि अगर कुछ हानि होती है तो वहाँ से उसकी भरपाई हो सके, बीमा से कुछ भरपाई हो सके उस हानि की। तो इसीलिए इसकी शुरुआत की गई थी। और भारत में पहली जीवन बीमा कंपनी की अगर मैं बात करूं तो ये एक अंग्रेजी कंपनी थी जिसका नाम था Oriental Life Insurance Company Limited. याद रखिएगा, इसको नोट कर लीजिएगा अगर आप पेपर देने जाते हैं और अगर आपसे I R D A में ये सवाल पूछ लेता है कि भारत में पहली जीवन बीमा कंपनी कौन सी थी, तो आपको सिर्फ यही जवाब देना है, Oriental Life Insurance Company Limited.
भारत में, और इसके अलावा मैं एक और बता देता हूँ, ऐसे ही मैं एक्सप्लेन करता जाऊंगा। भारत में पहली गैर जीवन बीमा कंपनी भारत में स्थापित हुई थी, जिसे हम ट्राइटन INSURANCE कंपनी लिमिटेड भी कहते हैं। जो गैर जीवन बीमा कंपनी थी उसे ट्राइटन INSURANCE कंपनी लिमिटेड कहा गया है। और भारत पहली भारतीय बीमा कंपनी यानी इंडिया की पहली कंपनी, इंडियन कंपनी की अगर मैं बात करूं तो आ, इसकी शुरुआत हुई थी मुंबई में अठारह सौ सत्तर ईस्वी में इसका गठन हुआ था और जिसका नाम दिया गया था Bombay mutual assurance society limited. तो आप ये ध्यान रखिएगा कि अगर कोई आपसे सवाल पूछ ले कि भारत की पहली कंपनी कौन, कौन सी थी, तो आपको बताना, अगर वो आ, इंडियन कंपनी की बात कर रहा है तो Bombay mutual assurance company limited बताना है भारत की पहली भारतीय कंपनी के बारे में। और अगर अगर आपसे ये सवाल पूछता है कि भारत की आ, पहली जीवन बीमा कंपनी विदेशी कंपनी के बारे में बताइए, तो आपको Oriental life insurance company limited का जवाब देना है, Oriental life insurance company limited का जवाब देना है। इसी तरह से अगर भारत में स्थापित गैर जीवन बीमा कंपनी की बात करता है तो ट्राइटन INSURANCE कंपनी लिमिटेड का जवाब देना है। भारत में पहली भारतीय जीवन कंपनी की स्थापना मुंबई में अठारह सौ सत्तर में इसका गठन हुआ था और तब तब ये स्टार्टिंग हुई थी Bombay mutual assurance society limited के नाम से। तो इसको आप नोट करते जाइएगा। इसके अलावा मैं बता देता हूँ, भारत में सबसे पुरानी भारतीय कंपनी उन्नीस सौ छह में स्थापित हुई थी और अभी व्यापार में है, जिसका नाम है नेशनल INSURANCE कंपनी लिमिटेड। आप याद रखिएगा, भारत में उन्नीस सौ छह में स्थापित हुई सबसे पुरानी कंपनी और जो अभी भी भारत में आ, अपना बिजनेस कर रही है, व्यापार कर रही है, उस कंपनी का नाम है national insurance company limited. National insurance company limited. इस चीज़ को आप अपने माइंड में रखिए, नोट करके रखिए, ताकि आप पेपर देने जाते हैं तो इसको आप याद कर रख सकते हैं। ये एक तरह से जनरल Knowledge का भी सवाल है, हो सकता है ये आपको किसी गवर्नमेंट एग्जाम्स में भी पूछ सकता है, तो ये आपको माइंड में भी रहना चाहिए। और इसके अलावा मैं बताना चाहूँगा, जीवन बीमा कंपनी अधिनियम उन्नीस सौ बारह बीमा कारोबार को विनियमित करने के लिए पारित किया गया था। इसको नोट कर लीजिए, जीवन बीमा कंपनी अधिनियम उन्नीस सौ बारह बीमा कारोबार को विनियमित करने के लिए पारित किया गया था। बीमा अधिनियम उन्नीस सौ अड़तीस, इसी तरह से बीमा अधिनियम उन्नीस सौ अड़तीस बीमा कंपनियों के संचालन को विनिमय करने के लिए अधिनियमित पहला कानून था। मैं आपको फिर से बता देता हूं, बीमा अधिनियम उन्नीस सौ अड़तीस बीमा बीमा कंपनियों के संचालन को विनिमय करने के लिए अधिनियमित पहला पहला कानून था। तो इसको आप याद रखिएगा। इसी तरह से मैं आपको बता देता हूँ जीवन बीमा का राष्ट्रीयकरण, जीवन बीमा कारोबार का राष्ट्रीयकरण, इस चीज को आप, आप हमेशा माइंड में रखिए, ये बहुत इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। जीवन बीमा का राष्ट्रीयकरण, जीवन बीमा कारोबार का राष्ट्रीयकरण हुआ था फर्स्ट सितंबर नाइनटीन फिफ्टी सिक्स को, यानी नेशनल INSURANCE, भारतीय जीवन बीमा का जो आ, जीवन बीमा है उसका राष्ट्रीयकरण, नेशनलाइजेशन हुआ था फर्स्ट सितंबर नाइनटीन फिफ्टी सिक्स को। और इसी दिन भारतीय जीवन बीमा निगम का गठन भी किया गया था। तो ये माइंड में आप हमेशा याद रखिएगा कि भारत भारतीय जीवन बीमा यानी एल आई सी का गठन उन्नीस सौ छप्पन को ही हुआ था फर्स्ट सितंबर के दिन, और इसी दिन भारतीय जीव, जीवन बीमा कारोबार का राष्ट्रीयकरण भी किया गया था, राष्ट्रीयकृत किया गया था, यानी नेशनलाइजेशन किया गया था नाइनटीन फिफ्टी सिक्स को, फर्स्ट सितंबर नाइनटीन फिफ्टी सिक्स, नोट करके रख लीजिएगा। और इसके अलावा मैं बताना चाहूँगा गैर जीवन बीमा का राष्ट्रीयकरण सन उन्नीस सौ बहत्तर में सामान्य बीमा कारोबार राष्ट्रीयकरण अधिनियम, जिसे हम जी आई बी एन ए के लागू होने के साथ राष्ट्रीयकरण किया गया था। गैर जीवन बीमा का राष्ट्रीयकरण, अगर गैर जीवन बीमा आप समझते होंगे जैसे जनरल INSURANCE हो गया और ये जनरल INSURANCE होते हैं, तो ये सारी चीज़ों का राष्ट्रीयकरण किया गया था सन नाइनटीन सेवेंटी टू को। लाइफ INSURANCE का गठन राष्ट्रीयकरण किया गया था नाइनटीन फिफ्टी सिक्स में, फर्स्ट सितंबर नाइनटीन फिफ्टी सिक्स को। इसी तरह से गैर जीवन बीमा का राष्ट्रीयकरण यानी नेशनलाइजेशन हुआ था नाइनटीन सेवेंटी टू में। इस चीज़ को आप माइंड में हमेशा रखिएगा। नेशनल लाइफ INSURANCE का गठन आ, जो हुआ था, राष्ट्रीयकरण हुआ था, नेशनलाइजेशन फर्स्ट सितंबर नाइनटीन फिफ्टी सिक्स को, और आ, गैर जीवन बीमा का राष्ट्रीयकरण हुआ था नाइनटीन सेवेंटी टू में, सन नाइनटीन सेवेंटी टू में सामान्य बीमा कारोबार राष्ट्रीय अधिकरण अधिनियम का, को लागू किया गया था। तो इस चीज़ को आप हमेशा याद रखिएगा। इसके अलावा मैं बता देता हूँ General Insurance Corporation of India यानी जी आई सी जिसे हम कहते हैं, और उसकी चार सहायक कंपनियों की स्थापना की गई थी। General Insurance Corporation of India यानी जी आई सी की और उसकी चार सहायक कंपनियों की स्थापना की गई थी। बीमा विनिमय और विकास प्राधिकरण यानी I R D A का गठन हुआ था। और इसी तरह से बीमा विनिमय विनियामक बीमा विनियामक एवं विकास अधिनियम नाइनटीन नाइंटी नाइन यानी I R D A के पास होने से बीमा विनियामक और विकास प्राधिकरण I R D A का अप्रैल दो हज़ार में जीवन और गैर जीवन बीमा उद्योग दोनों के लिए एक संवैधानिक नियामक निकाय के रूप में गठन हुआ।
तो इस चीज़ को आप ध्यान में रखिएगा। सो, दोस्तों, आप सबने देख लिया कि आज के लिए मैं बस इतना ही रखूँगा और बाकी जो मैं कंटिन्यू करूँगा वो नेक्स्ट वीडियो में करूँगा। और मैं उम्मीद करता हूँ अभी आप इतना पढ़िए, इतना नोट करके रखिए, और मैं जल्दी ही आपको कुछ रिसर्च करके और भी नए वीडियोस लाऊंगा जिसमें आपको I R D A के बारे में जानकारी दूंगा। बट मैं आपको यही बोलूँगा कि ज़्यादा से ज़्यादा आप पढ़ने की कोशिश कीजिए। और मैं आपको आ, आपको बताना चाहूँगा, एक ऐप आता है आई सी थर्टी एट करके एक ऐप आएगा, उसको आप डाउनलोड कर लीजिए, प्ले स्टोर पे मिल जाता है, उससे भी आप पढ़ सकते हैं। अगर आप वहाँ से क्वेश्चन पे क्वेश्चन को अटेम्प्ट करेंगे वहाँ से आपको काफ़ी कुछ सीखने को मिलेगा। तो आई सी थर्टी एट करके प्ले स्टोर पे आपको ऐप मिल जाएगा, वहाँ से आप उसको डाउनलोड कर लीजिएगा। I R D A के पेपर कैसे होते हैं वहाँ पे आपको सारी जानकारी मिल जाती है। और ऐसे ही मैं थोड़े थोड़े आपको नॉलेजफुल वीडियोस देता रहूँगा जो कि आपको I R D A के एग्ज़ाम को कैसे क्वालिफाई करना है इसके बारे में आपको Knowledge मिलती रहेगी। आप काफ़ी आपको Knowledge मिलेगी तो आप बहुत ईजिली एग्ज़ाम को दे सकते हैं। और वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो प्लीज़ मेरा वीडियो लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करके ये वीडियो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को शेयर कीजिए, ताकि आ, बहुत से ऐसे लोग यूथ हैं, अब तो ऐसी सिचुएशन आ गई है कि हर कोई लाइफ INSURANCE, हेल्थ INSURANCE चाहता है, तो इसके लिए आपको एग्ज़ाम क्वालिफाई करना पड़ता है। तो I R D A का एग्ज़ाम कैसे क्वालिफाई कर सकते हैं इसके लिए मैं आपको गाइड करूंगा। तो इसलिए मैं आपसे बोलूँगा कि चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और जो भी एग्ज़ाम देना चाहता है I R D A का उसका ये वीडियो ज़रूर शेयर कीजिएगा ताकि उसको हेल्प हो सके। और मैं लिंक शेयर कर दूंगा आपको I R D A का, अगर मुझे मैं जैसे ही मैं आपको लिंक शेयर करूंगा वहाँ से आप क्लिक करके आप उस लिंक से डाउनलोड कर लीजिएगा आई सी थर्टी एट ऐप को। तो मैं यही उम्मीद करूंगा कि आप मेरा चैनल सब्सक्राइब ज़रूर करेंगे, बेल आइकन बटन को प्रेस कर देंगे और ज़्यादा से ज़्यादा ये वीडियो शेयर करेंगे ताकि आपको जो भी I R D A का एग्ज़ाम देना चाहते हैं आप और आप जैसे सभी दोस्तों को, तो उनकी हेल्प हो सके। तो मिलता हूँ बहुत जल्द नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए, अपने फैमिली का ख्याल रखिए, गवर्नमेंट की सेफ्टी गाइडलाइंस को फॉलो कीजिए, मास्क ज़रूर पहनिएगा, सैनिटाइज़र का यूज़ कीजिएगा जब भी बाहर जाते हैं, साथ ही साथ हाइजीन रखिए अपने आप को, गवर्नमेंट की जो सेफ्टी गाइडलाइंस है उसको फॉलो ज़रूर कीजिएगा। साथ ही साथ अपना ख्याल रखिए, अपनी फैमिली का ख्याल रखिए, वैक्सीन ज़रूर लगाइए और वैक्सीन लगाने के बाद भी आप अपना सेफ्टी गाइडलाइंस को फॉलो ज़रूर कीजिए। मिलता हूँ बहुत जल्द नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए, अपने फैमिली का ख्याल रखिए। Take care of yourself and your family and bye bye, take.